All the thoughts shared in this video is of the author of the book being taught. I have no intention to insult or hurt anybody's feelings. Welcome to Science Classroom, The Step to Your Dream. Dear students, आज हम लोग पढ़ने वारे हैं धारप्पन कल्चर, जो के एक Bronze Age civilization था. इसमें हम लोग पढ़ेंगे, यह जो आप इमेज देख रहे हैं, यह लोथल का है, लोथल एक port city था, जिसे यह देख रहे हैं, यह दर से river है, यह river है, और यह river का यहां पर एक opening दे दिया गया है, जहां पर जो भी boats है, जो बोट्स हैं, जो बोट्स हैं, वो आपर रुखते हैं, यहां पर load, unload करते हैं, तो यह एक छोटा सा लोथल का image है, या फिर कहा देख आर्टिस्टिक creation है, एक्चुली मैं ऐसे sites था, जो कि यह भी destroy हो चुका, या यह कहा देख कि, जिसका सिर्फ खंडर बचा हुआ है, जिसको हम लोग आगे पढ़ेंगे, इस chapter में हम लोगों को, एक्चुली मैंने दो वीडियोज बनाया है इस chapter के लिए, पहला वीडियोज जो होगा, वो इन चारो topics को cover करेगा, पहला topic होगा, geographical extent, कहां तक फहला हुआ था, इसके अलावा town planning क्या है, किस plan के हिसाब से, उनका जो town, जो उन लोगों ने बसाया था, वो किस हिसाब से establish किया था, क्या-क्या structures थे, इसके लावा वो क्या खेती करते थे, क्या-क्या उगाते थे, कांसे पशू पालते थे, वो लोग कौन से पशू को जानते थे, इसके लावा उनके technologies क्या थे, क्या-क्या elements वो mold कर सकते थे, कि कौन-कौन से elements वो use करते थे इसके लावा जो crafts है उनके जो बहुत सारी चीज़ें वो बनाते थे जैसे मिट्टी के बरतन हो गई इन सब इन चारो topic को हम लोग यहाँ पे cover करेंगे इस chapter मतलब इस वीडियो में तो Indus Valley civilization का जो खोज है वो actually 1921 में हरपा में हुआ था in fact हरपा ही सबसे पहला site है जो की खोजा गया था जो दयाराम साहनी जी थे उनोंने सबसे पहले इसे खोजा था और फिर जो उस टाम पे जो जो जोन मार्शल जी थे जो की director general थे archaeological survey of India के तो 1921 में दयाराम साहनी ने हरपा की खोज की और R.D.B. एनरजी ने 1922 में महंचोदार होगी तो इन दोनों खोज के बाद 1924 में जोन मार्शल ने official कर दिया कि हम लोगों ने एक नई civilization को ढूंड निकाला है जो की एक इनदस बेस civilization है इसलिए इसका नाम इनदस बेस civilization भी हुआ और चूंकि सबसे पहला जो site discover हुआ था वो हरपा था इसलिए इस civilization को हरपन civilization भी हम लोग कहते हैं जैसा कि हम लोग map में देख रहे हैं कि ये जो इनदस बेस civilization है in fact ये अपने mature phase में जो कि कहते हैं एक तरह से कि एकदम पूरा fully developed urban cities develop हो चुके थे इस age में उस phase में हम लोग इसको पढ़ेंगे देखते हैं कि ये बलुचिस्तान तक पहला हुआ है बलुचिस्तान में कुछ दो port cities हैं इसके अलावा पाकिस्तान में सिंद, पंजाब इन सारे regions को ये कवर करता है इसके लाव इंडिया में हरियाना, राजिस्थान गुजरात का region in fact ये जो western UP का है वो region बाकि राजिस्थान गुजरात तक फैला हुआ तो almost बहुत बड़ा civilization था इतना बड़ा civilization उस टाइम पे कोई दूसरा नहीं था जैसे कि Egypt का civilization था में सिप्रोटामिया था ये दोनों लेकिन relatively area wise बहुत ही छोटे थे इस civilization का जो central zone है ये वाला zone ये जनरली पाकिस्तान की region में पढ़ता है थोड़ा सा इंडिया की region में 13,000,000 square km के around फैला हुआ था इतना बड़ा कोई और नहीं था तो nearly जो है वो 1500 हरपन sites हम लोगों ने ढूंड निकाला है और आगे और इस पर discovery भी हो रहे है लेकिन nearly 1500 हरपन sites हैं जिनमें से हम लोग सिर्फ औसिफ वो major cities को पढ़ेंगे जो की एक significant role या फिर एक significant कहानी हमें in this valley civilization के बारे में बताता है तो जैसे कि अभी हम लोगों ने पढ़ा तो 13,000,000 square km के region में तो ये 1991 को भूल जाएगा in fact, ये 1921 है जो कि हरपा सबसे पहले ढूंडा किया था West Punjab province में जो की पाकिस्तान में पढ़ता है पाकिस्तान का जो पंजाब province है उसके western region में तो ये सारे चीज़े हम लोगों को धियान में रखनी है कुछ important sites हैं जो मैं आपको बता देता हूँ क्या है और वो कहां पर मतलब किस जगा पर पाए जाते हैं जिसके हरपपा हरपपा एक बहुत ही well developed urban city है जो की रवी जो नदी है पंजाब में पाकिस्तान के पंजाब province में वहां पे उसके किनारे पाए उसके किनारे बसा हुआ था मोहंजदारो जिसका की meaning होता है mound of dead मतलब मरे हिवे लोगों का तिला जिसका literal meaning है और ये जो है इंदस के border पे है पाकिस्तान के region में इंदस के bank पे तीसरा है चान होदारो जो की इंदस के ही bank पे है और मोहंजदारो से almost 130 km south की direction में पड़ता है चौथा है लोथल जो मैंने भी दिखाया जो मैंने सबसे पहले image डाला है वो लोथल का ही एक artistic variation है ये भोगवा रिवर के bank में established है established था जो Gulf of Cambay है उसके एकदम head पे है पांचवा है कली बंगन कली बंगन मतलब जो meaning होता है वो होता है काली चूरियां black bangles ये गगर रिवर जो है राजिस्थान में उसके bank पे established है तो ये कली बंगन इंडिया जो अभी modern इंडिया है उसके region परता है फिर बानवली है बानवली जो की हिसार district हरियाना के हरियाना में क्या कहते हैं established था सुटका गेंडोर जो की बलुचिस्थान की region में है मैंने भी दिखाया भी था एक port city है बलुचिस्थान region में जो की बलुचिस्थान अभी पाकिस्थान के अंदर आता है तो पाकिस्थान में dust river के bank पे है सुरुका टोडा सुरुका टोडा तो गुजरात का जो portal city है सुरकाटोडा वो है भगवानपूरा भगवानपूरा हाकरा गगर जो चैनल है उसके किनारे पे है रंगपूर और रोजरी रंगपूर रोजरी दो साइट्स हैं इन फैक्ट एक साइट्स हैं तोरा नजदीक नजदीक में यह कठ्यावार जो परिंसुला है गुजरात में उसमें मतलब उस जगा इस्टैबलिश था धुलावीरा एक बहुत important site है याद रखेगा इसको यह जो है गुजरात के कच रीजन में established है आपने देखा होगा कच का जब देखते होंगे तो कच के map में एक थोग ऐसा लैंड मास देखता है उस जगा पर डोला वीरा established था इसके अलावा राखी गरी जो कि गगर रिवर हरियाना के बैंक पर है तो यह कुछ important sites थे और कहां कहां पाय जाते हैं उनके list है यह कुछ बहुत ज़्यादा इनमें important से जैसे कि हरपा हो गया महंजदार हो गया लोथल हो गया डोला वीरा हो गया यह सब कुछ कली बंगन हो गया यह 4-5 जो है इनमें से भी ज़्यादा important है जो आपको भूलने नहीं है बाकि जितने भी यह सारे important है यह ज़्यादा urban cities थे यह developed cities थे तो इन सब के बारे में हम लोगों को थोड़ा-थोड़ा पढ़ना है इस वीडियो में एक-एक cities के development को एक-एक cities के histories को हम लोग अगर पढ़ना चाहें तो वो थोड़ा मुश्किल होता है अब चुकि सारे सारे urban cultures के ही cities हैं तो हम लोग क्या करते हैं एक-एक के जो town planning है और उनमें पाए जाने craft जो है उनकी क्या economy था उसको देख लेंगे तो हम almost सारे cities को cover कर लेंगे तो start करते हैं जैसे कि अभी हम लोग पढ़ेंगे town planning और structures क्या-क्या पाए जाते थे जैसे कि हरपा जो civilization है उनके जो urban cities थे वो बहुत ही well planned थे इनका अपना town planning था जो कि बागे किसी और ancient civilization से match नहीं करता है ठीक है इन जितने भी जो urban cities हैं इन में एक citarel होता था एक बहुत ही उचे जगह पे एक छोटा सा area था जहां पे rice लोग रहा करते थे उस जगह को citarel या एक्रोपलिस कहते हैं obviously यह ruling class के लिए होगा चूंकि बहुत उपर और बहुत थोड़ा हट के था और नीचे citarel के नीचे वाले region में इटे के बने बहुत सारे मकान थे और थोड़े crowded थे in fact हलाकि वो भी well planned थे वो बहुत सारे blocks में बटे थे ऐसे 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 करके grid system में बीचे मकान ब्रिक हाउसे तो almost जो lanes थे 90 degree पर एक दूसरे को काटते थे तो इतना well planned मतलब इन लोगों का city था यह दिखाता है कि इन लोगों को geometry की बहुत अच्छी knowledge थी तो एक grid system यह लोग follow करते हैं जो कि बहुत सारे blocks में बाढ़ता है इन सारे cities में सबसे ज़्यादा मोहंजदारों था rich था मोहंजदारों में हम लोग अभी पढ़ेंगे कि बहुत अच्छे मतलब important important हम लोग structures देखेंगे यह जो map है यह हरपा का दिखाता है यहाँ पे आप लोगों को grain risk दिख रहा होगा तो अभी हम लोग जाके एक-एक points को हम लोग अभी clear करेंगे मैंने भी कहा कि मोहंजदारों structures के मामलें बहुत रिच था उसी में से एक example है जो citadel में citadel की region में एक बड़ा सा swimming pool type structure जिसे हम लोग great बात भी कहता है जिसकी लंबाई 11.8 मीटर जो कि अल्मूस्ट 12 मीटर लंबा था 7 मीटर चौड़ा था और 2.34 मीटर गहरा था यह एक tank था जिसमें rituals bathing हुआ करते थे कहने का मतलब कोई भी बड़ा समारा हो रहा हो चाहे वो ruling class के तरफ से हो या बहुत बड़ी बूजा हो रही हूँ उसमें नहाने का जो कार्य होता था वो इससी जगह पे होता था हम लोग देख रहे हैं कि यह देखिए सीड़ियां है मतलब नीचे उतरने के लिए सीड़ियां है साइड में आप लोगों को blocks दिख रहा हो चोटा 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 यह सब changing rooms थे इसके अलावा इसमें इसका जो क्या करते हैं channel था यह गंदे पानी को ले जाता है बगल में एक tank था वहाँ पानी आता था store होता था फिर इसमें आता था और गंदे पानी को निकलने के लिए एक पतला सा drainage system था बहुत ही खोबसूरती और बहुत ही अच्छे तरीके से यह design किया हुआ structure था इसको great बात भी कहते हैं इसके अलावा मोहंजदरों में एक और बहुत बड़ा structure है जिसे हम लोग great granary के नाम से जानते हैं जिसकी लंबाई और चौड़ाई जो है वो 45.7 meter into 15.23 meter इतना लंबा चौड़ा वो building था इस जिसमें अनाज store किया जाता था ठीक वैसा ही granary हम लोगों को हरपा में भी दिखता है बस हरपा में हम लोगों को 2 rows में दिखता है यह देख रहे है एक रो दो रो और इसमें एक दो तीन चार पांच छे छे ग्रेनरी एक साइड छे ग्रेनरी एक साइड इस टाइप का structure था इसका जो एक एक ग्रेनरी है वो थोड़ा चोटा था 15 into 2 into 6.09 meter इसके लंबाई चौड़ाई थी और ऐसे छे थे टोटल एक साइड और एक साइड छे पैरलली ग्रेनरी चोटी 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 ग्रेनरी वहाँ पे बनाए हुए थे लेकिन इन सब को जब हम लोग overall area निकालता है तो almost करीब करीब great ग्रेनरी के value आता है लेकिन फिर भी great ग्रेनरी इसके मुकाबले वो single structure था वो मोहंजदरों में था और यह जो मैंने map में भी समझाया है जो figure में दिखाया है यह हरपा का है तो ग्रेनरी एक बहुत important structures था किसी भी हरपन cities जो urban cities थे will develop cities थे उसके तो citadel एक important point town planning में citadel एक हो गया important दूसरा हो गया जो नीचे के जो lower regions में जो भी brick houses थे उन सब का grid system में बटा होना blocks में बटा होना साथ में granaries होना यह सब important features हैं उनके town planning के कुछ और important features हम लोग देखते हैं जैसे कि धोला वीरा और लोथल में धोला वीरा और जो लोथल site है इन दोनों जगाओं पर हम लोगों को जो भी settlement है पूरा completely है ना किलाब मतलब दिवारों से घिरावा दिखता है fortified है पूरा का पूरा settlement इतना है नहीं उनके जो blocks हैं उन सब के बीच में भी दिवारे हैं जो कि इट से बनी हुई है तो कितना ही कितना precise और कितना geometry का ध्यान रखते हैं उन लोगों ने उसे ठाउन को अपने plan किया था जो कि हम लोग आज भी अपने शहर को देखेंगे तो हमारे शहर में भी इतना बढ़ी है टाउन प्लेनिंग नहीं दिखता है हरपा जो है हरपा में हम लोगों को दिखता है इन सब चीजों के इलावा हरपा में हम लोगों को दो रूम का बैरेक भी दिखता है जहां कि हम लोग मानते हैं कि मजदूर रहा करते होंगे चूंकि उतने चोटे जगहों में एक बढ़िया फैमिली तो नहीं रह सकती इसके इलावा जो bricks हैं वो burnt bricks हैं मतलब पकाईवे इंटी जो हम लोग अभी यूज कर रहे हैं ठीक उसी format इन फैक जब हरप्पा और मोहंज दरुख हो जा गया था उससे पहले लोगों को अंदाजा नहीं था कि ये एक settlement होगा इतने बड़े level का civilization का part होगा तो जब उस area में पट्रियां बिच रही थी तो उनमें से कई हजारों लाखों इंट को निकाल करके use किया गया उन्हें लगा कि शायद अभी के जमाने का structure है तो इतने मजबूत और इतने अच्छे हीटे थे कि उस region में जो अंग्रेज railway पट्री बिचाया थे उसमें उन्हें उन्हें यूज किया था तो सुचिए इतना बढ़ियां brick का टेक्नीक था टेक्नालोजी था उनके पास उस टेम पे कोई भी दूसरा civilization की बात कर लें जैसे कि Egypt उनके पास burn brick का टेक्नालोजी नहीं आए था और Mesopotamia में थोड़ा बहुत burn brick in fact baked brick use हुआ था तो इंडिस वैली civilization इस मामले में बहुत उपर था इसके जितने भी cities हैं सारे cities में जितने भी घर हैं चाहे बड़े हो या छोटे हो उनका अपना एक आंगन था courtyard था अपना bathroom था ऐसा नहीं कि public bathroom ही सिर्फ था अपना bathroom भी था और कली बंगर में बहुत सारे घरों में अपने कोई भी थे मतलब personal wells जैसे हम लोग tube well यूज करते हैं लेकिन उस time पे बहुत well functioning drainage system था इसके अलावा हर घर से जुड़ा हुआ था और सिर्फ वह जुड़ा ही नहीं था बलके वह covered भी था कई places पे वह इंटों से cover किया हुआ हुआ है कई places पे वह slips stone के पत्तर के slips से cover किया हुआ है इतना ही नहीं साथ में उसमें manholes भी दिये हैं जिससे गटर में बीच-बीच में manholes दिये होता है कि आदमी उसके अंदर गुसके साफ सफाई कर सकता है तो manholes भी थे उसके अंदर साफ सफाई के लिए तो यह सब चीज से हम लोगों को देख के लगता है कि bronze age जितना भी civilization हो चाहे वो रोमन मैसोपतामिया हो चाहे एजिप्शन हो और contemporary जो भी इंदर सिविलाइशन से जाहे चाहे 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 इन सभी में सबसे बहतर अगर किसी ने ध्यान रखा health का और hygiene का और साफ सफाई का तो वह हरपन सिविलाइशन में रखा गया हम लोग अब उनकी खेती बाड़ी और जो भी वह जानवर पाला करते थे उस पर थोड़ा से ध्यान देते हैं तो हरपा इंदस के साइड में इंदस सिविलाइशन बसा हो था इंदस के बैंक पे और इंदस नदी में पहले बार आया करता था त इंदस नदी में इंदस विली का जो रीजन था वह बहुत ही जादा मतलब वेजिटेशन से हरा भरा था एक तरह से कह सकते हैं इसका थोड़ा बहुत हम लोग को हिंट मिलता है एलेक्जेंडर के जितने भी हिस्टोरियन्स हैं वहां से पता चलता है कि उन लोग उन्हें लि जो बाहरी दिवारे हैं जो सेटलमेंट के बाहरी दिवारे हैं वो काफी उची हैं अंदर के दिवारों से तो यह दिखता है कि obviously वहां साल में एक बार या कह दें कि annual flood आता ही था इसलिए वो दिवारे उनकी सुरक्षा के लिए बनाई गए थी इसके अलावा यह सारा का सार जितना भी हम लोग को region दिखता है यह flood plains है इंदस में जब बार आती है तो इन सब जगों में पानी आता है तो flood plains में बसे वे थे तो यह हम लोग मानते ही हैं और in fact हम लोगों को बहुत सार यह evidence भी मिला है कि वहां पे खेती हुआ करते थी तो वो लोग क्या थे ना वो बाढ़ा आता है और कब जाता है तो बाढ़ आने से पहले वो लोग कटाई कर लेते थे और बाढ़ जाने के बाद वो लोग बीज या फिर कहते हैं बहुत देते थे तो अल्मोस्ट एप्रिल में वो लोग हर्वेस्ट कर लिया करते थे और यह कहते हैं कि नोवेंबर तक य और अफगेंस्तान करी जाने उन सब रीजन में थोड़ा नाला और गबरबंद भी हम लोग को देखने को मिला जो की पानी को स्टोर करता है कैनाल इरिगेशन सिस्टम कहीं कहीं पे हलका से दीखा है लेकिन हम लोग कंफर्म नहीं है कि वो कैनाल ही सिस्टम है तो इसलिए अल्मोस्ट कनाल इरिगेशन सिस्टम जो है वो आप सेंट है चैनल्स बना करके इसके अलावा अब चूंकि इतने बड़े बड़े शहर वो लोग डिवलप कर रहे थे तो ये जरूरी है ये बहुत अच्छी बात है मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि शहर डिवलप तभी हो सकता है शहर में अलग-अलग टेकनोलजी या अलग-अलग काम तभी हो सकते हैं जब वो लोग खेती बारे से उपर उठें तो कहने का मतलब शहर में जितने भी आर्टिसंस थे उनको काम करने के लिए मतलब freely और fully वो किसी एक काम को हान लिजिए हम तभी डॉक्टर बन सकते हैं जब तक कि हम लोगोंको food की security न हो कि हम food खरीद सकते है खरीदना ही माने नहीं रखता हमाने यह भी रखता है कि उतना surplus पैदा कर रहे हों किसान किसान अपने इलावा ज़्यादा पैदा कर रहे हो ताके शहर के लोग उसको खरीद सकें और बाकी कामों में लगे रहे हैं तो वो लोग इनफ काफी फूड उगा रहे थे सिर्फ अपने लिए नहीं बुलकि सीटी पीपल के लिए भी जो साधागर थे अर्टिसंस थे उन सब के लिए भी तो शहर के डिवलप्मेंट में यह बहुत इंपोर्टेंट रोल होता है फार्मर्स का अब जो पौधे या फिर कहले वो जो अनाज उगाते थे उनमें से वीट बार्ली राई राई एक अनाज है पी लेंटल सेसम मस्टर्ड यह सब चीज कॉमन था ज्यादतर सिटीज में ल जो रीजन है वो ओविसली मैंने भी मैप में भी दिखाया कि वो मतलब नदी के साइड साइड और उसमें बहुत खुबसूरती से वो लोगों ने चैनल बना बना के हैना वहां पे इरिगेशन किया है तो राईस का वहां पे उपज हुआ है इसके अलावा वो लोग जो जो scriptures पढ़ते हैं वहां हम लोगों को दिखने को मिलता है कि वो cotton नहीं कहते हैं वो सिंदोन कहते हैं और सिंदोन वर्ड आता है सिंद से मतलब सिंद में उगाया जाने वाला special कोई चीज जिससे कपड़ा बनता है तो obviously cotton ही था तो हम हरपंस पहले थे जिन्होंने cotton उगाया थ और जो serials थे हम लोग चूंकि granaries देख चुके हैं तो granaries इतने बड़े-बड़े granaries तभी बन सकते हैं जबकि वहां अनाज store किया जाता हो और चूंकि हरपंद के main city के लोग तो नहीं उप जाते थे तो मतलब जो country sides में जो भी farmers रचते थे वो उप जाते थे और वो as a tax कह दे है ना उनसे ruling class वसूलते थे और उन granaries में रखते थे और इसका ये दो तरीका हो सकता है tax लेकर वो store करने के बाद या तो वो wages जो भी वहां काम करने वाले लोग थे वो wages उस तरीके से है ना अनाज दे दे के उनका payment क्या करते थे इसके अलावा कभी अकाल पड़ा या के टाइम पर वो इन granaries से जो tax circulated अनाज इन में जमा था उनको यूज किया करते थे जो जानवर वो पाला करते थे उनमें से एक तो सबसे पहले वो जानवर बहुत बड़े लेवल पालते थे जो कि उनको खेती में भी help चाहिए था इसके लावा सामान लाने ले जाने में help तो जैसे कि खेती करने के लिए oxen हो गए जो bell हुए बहांसे हो गई इसके अलावा goats हो गए बकरियां शीप पिग्स यह सब वो लोग पालते थे और कई जगों पे बिल्लियों और क्या कहते हैं कुत्तों का भी हम लोगों को निशान मिला है तो वो लोग as a pit cats and dogs को भी पालत को माल ढोने है जो भी एनाज लाना हो ले जाना हो माल ढोने की काम beasts of burden के काम में यूज क्या करते थे थोड़ा बहुत घोड़ों का भी वहां पे trace हम लोगों को मिला है लेकिन sure नहीं है यो बहुत बड़े amount में घोड़ा पाला करते थे खायर जो भी हो इन सारे cases में चुंकि horse centered ये कहादें कि economy नहीं है मतलब economy भी नहीं कह सकते ये कहादें कि horse centered animal husbandry वो लोग नहीं follow करते हैं तो उतना फर्क भी नहीं पड़ता अगर horses थे या नहीं थे लेकिन वहाँ जादतर asses और camels used होते थे बोज उठाने के लिए इसके अलावा वो लोग elephants को भी पालते थे हाला कि ये चीज़ हम लोगों को उस टाम के किसी और civilization जैसे कि माल लेजे एजिप्ट का जो Sumerian civilization है जो Sumerian cities है वहाँ पे हम लोगों को ये नहीं देखने को मिलता है कि वो elephants पालते थे almost जो हरपा में जो भी अनाज होगता है जो भी जानवर पाले जा रहे हैं वो सब वो पाले हैं वो सारे अनाज होगा हैं लेकिन elephants सिर्फ और सिर्फ elephants हो हमारे लिए एकता से कह सकते हैं कि सिर्फ हरपपंज का पहचान है इस सारी चीज़ों के लावा elephants भी पाला पाले जाते इसके लावा हरपंज Rhinosaurus को भी पहचानते थे छुँप क्योंकि शील्स पे बहुत सारे जगाओ पर शील्स पे रैनास और सकाष का भीए इमेज आपा देखने को मिला है क्या क्योंकि इंल्ड वेली सिविलाइ़ाइशन ये है अपन सिविलाइशन एक ब्रॉंज के यूँज पर बेस civilization है, bronze age civilization था, तो bronze smith, जो bronze बनाने वाले जो कारीगर हुआ करते होंगे, वो बहुत important class होते होंगे in cities में, जो कि bronze से बने वे tools, weapons, tools कहने का मतलब हो गया, चाकू, छोड़ा, weapons, भाला, यह सब बनाते होंगे, इसके इलावा, उसके मूर्तियां बनाते होंगे, उसके बरतन बनाते होंगे, तो bronze smith एक important class था, इसके अलावा, एक चीज़ ध्यान देते हैं, कि हम, मतलब, जो हरपन के, जो bronze के मिलेवे artifact हैं, जो भी सामान है, उनमें हम लोगों को tin का percentage है, हमको पता है, bronze क्या है, bronze एक alloy है, एक mixture है, copper और tin का, तो जो कि copper से ज़्यादा मजबूत हो जाता है, तो यहां हरपन का जो भी bronze का बनावा समान है, उनमें tin का percentage बहुत कम दिखता है, इसका ये indicate करता है, कि इंडिया में उस टाइम पे भी tin बहुत कम ही मिला करते थे, copper जो है, वो राजिस्तान के खेतरी बेल्ट से आजाता होगा, खेतरी copper माइन से, और जो tin है, वो इंडिया में चुकि था नहीं, तो थोड़ा बहुत अफगाइस्तान के region से, और थोड़ा बहुत बलुचिस्तान के region से tin आता होगा, इसलिए tin का percentage कम है, चुकि टिन बहुत ज़्यादा नहीं था, इसके अलावा हम लोगों को वहाँ पे कुछ कपड़े भी मिले हैं, कपड़ों के टुकड़े भी मिले हैं, खिलाओने से चिपके हुए, और तो हम लोगों को पता चला कि वहाँ कपड़े हैं उल के भी बनते थे, और cotton के wool, जो obviously भेर के इससे बनता है, उनसे बने में कपड़े भी रहते थे, इसके अलावा हम लोग इंटे के इतने बड़े-बड़े structures देखे हैं, तो इसका मतलब जो brick making होगा, इंटा बनाने के लिए समझ लिए, जो भी structures होगा, और उनमें काम करने मजदूर भी, एक important role निबाते होंगे, इसके अलाव, चूंकि सिर्फ और सिर्फ इंटा बनाने, इंटा जोड़ना भी important है, तो इसका मतलब जो भी मजदूर थे, laborer थे, इसके अलावा जो इंटा जोड़ने में 9 भी देखते हैं, तो इसका मतलब वहाँ 9 भी use होता था, और 9 बनना भी, 9 बनाने वाला भी एक important class होता होगा, इसके अलावा हम लोगों को बहुत सारा seal मिला है, seal जो की सामान की पहचान के लिए होता है, इसके अलावा बहुत सारा हम लोगों को मिट्टी का जिसको कहते हैं, मिट्टी को पका करके जो खिलावना बनता है, तो उसको कहते हैं, टेरा कोटा ट्वाइज, वो सब थे, वो important craft थे वहाँ पे, इसके इलावा हम लोग वहाँ देखते हैं कि बीड जो मोतियों, मोती नहीं कहलें कि माला एं थी, माला बनाने वाला भी वहाँ पे हम लोगों को factory मिला है, इंडिस्ट्री मिला है, तो bead making भी important था, एक important craft था, जो यहां के जो बरतन है, जो utensils हम लोगों को मिला है, utensils भी नहीं कहा दें, pottery कहलें, जो भी pots हम लोगों को मिला है, उनका अलग ही कह सकते हैं कि design है, बहुत ही अलग ही, पहचान में जाता है कि shiny होते हैं, glossy होते हैं, चमकदार होते हैं, इसके अलावा इन में जो है designs हैं, वो generally trees के हैं, पेर पौधे, इनसान, इन सब के designs हैं, हम लोगों को यह देखे, तो यह अलग ही पहचान है, इसके अलावा वो लोग weight भी, जो weighing के technique हैं, कि कितना समान किस हिसाब से देना है, वो भी यूज की हैं, और इनके जो weights थे, वो 16 के ही multiples में यूज की हैं, 16, 32, 64, और एक बहुत important शीज आप लोग देखिएगा, कि हम लोग अभी भी 16 को यूज करते हैं, 16 आने बराबर एक रुपया होता है, आठ अना 50 पैसा हुआ करता था, चार अना 25 पैसा हुआ करता है, तो यह 16 का जो गनित है यह हम लोग समझ लिए कि अभी तक हम में हैं, और हम लोग चुंकि इंदस में भी देखते हैं, हम लोगों को measuring units जो मिले हैं, वो 16 के ratios में मिले हैं, और जो length का नापने वाला जो sticks है, वो भी हम लोगों की मिला है, copper का बना हुआ लंबा लंबा स्टिक्स, और sticks में marks किये हैं, कि यह एक unit हुआ, यह दो unit हुआ, ठीक है, तो वो भी मिला है, तो मतलब उन लोगों को नापने का भी ग्यान था, बहुत उन्नत एकता से कहते हैं, बहुत developed culture था यह हरपा का culture, यह देखिए, यह measuring units, जिसको हम लोग अभी कह सकते हैं, बटखरा, जो लोहे का जो kg का unit सबाता है, जिससे हम लोग सबजी है, कोई भी चीज नापते हैं, यह उनका measuring units, यह 16 की ratio में होता था, हरपान civilization में एक बहुत important craft है, वो है seal making का, seals जो हैं, बहुत important यह कहते हैं कि greatest artistic creation है, हरपान civilization का, यह जो seal आपको यहां पर दिख रहा है, इसमें bull है, और साथ में क चोटे-चोटे inscriptions हैं, क्या लिखा गया पता नहीं, उसके बारें भी हम लोग discuss करेंगे, वो next video में होगा, इसके लाव उसमें images होते थे, जैसे कि one horn bull, एक sing, एक singha जिसको कह सकते हैं, एक singha bell, इसके लाव भैस का, tiger का, rhinoceros का, goat का, elephants का, यहां तक ही humans का भी, क्या कहते हैं, images हैं, उसके उपर गढ़े हुए, इसके लाव जो artists से थे, जो भी artists हैं से वहां पर, वो bronze के मुर्तियां बनाते थे, बहुत खुबसद खुबसद मुर्तियां बनाते थे, बहुत ही अच्छे मुर्तियां बनाते थे, जैसे हम लोग अभी पहले वाले photo में, हम लोग देख हैंना, bronze का statue है, जिसमें से उसके गले में माला है, और हाथों में चूरियां type से बने ही हुई है, तो वो बहुत ही अच्छे कलाकार भी थे, image making में, इसके अलावा, टेरा कोटा का बहुत सरा खिलावना भी है, जो thumbnail मैंने डाला भी है, वो museum का है, science museum का है, तो वो टेरा कोटा के बने ही खिलावने भी थे, खिलावने थोड़े rough और बहुत ही perfectly designed नहीं थे, यह दिखाता है कि जो figures थे, जो मुर्तियां थी, वो चाहे worship के लिए use होती हों, या फिर चाहे खेलने के लिए use होती हों, या फिर वर्शिप के लिए use होती हों, लेकिन उन images में, या उन मुर्त मुर्तियों में एक चीज़ था कि वो मुर्तियां बहुत ही खुबसूरती के साथ बनाई होई थी, लेकिन जो terracotta के toys थे, वो rough images था, बहुत ही ज्यादा sophisticated way में बनाया होनी था, unsophisticated था, जो भी, कह सकते हैं, जो terracotta के figurines थे, वो unsophisticated थे, लेकिन वहीं पर seals और images थे, जो म images ये दमूर्तियां जो use करते होंगे, वो class जादा अमीर होंगे, और जो terracotta के figurines use करते होंगे, वो गरीब होंगे, तो ये classes के difference भी हम लोगों को यहां से पता चलता है, एक चीज़ हम लोगों को देखने को मिलता है, कि stone के मामले में, stone के work के मामले में, harapan culture थोड़ा सा poor है, जबकि Egypt और मिसर पटाबिया में हम लोगों को stone का बहुत बड़ा बड़ा structure देखने को मिलता है, तो यहां पे थोड़ा सा दिक्कत है, कि जो harapan civilization है, वो stone works में बहुत ज़्यादा ही हम लोगों को growth नहीं दिखाता है, यह देखिए, यहां पे dancer girl है, और यह किसी, हम लोग इस chief priest, इसका photo है, जो कि हमें पता नहीं actually क्या है, लेकिन इसकी embroidery जो इसके कपड़े के embroidery दिख रही है, और बहुत बढ़ियां से बनाएंवे, दाड़ी के designs, बाल के designs, और बहुत ही embroidery के साथ ओड़ा हुआ कपड़ा, यह दिखाता है कि यह ज़रूर बहुत important figure रहा होगा, तो ख post-urban phase क्या, उसमें क्या हुआ, इसके लाओ उनका religious practices क्या था, political organizations क्या-क्या थे, उनका उदाय कब हुआ, पतन कब हुआ, पतन होने के क्या possible reasons हम लोग लगा अभी तक अनुमान कर चुके हैं, क्या उसमें हम लोगों कोई ठोज सबूत मिला, इन सब चीजों को हम लोग next video में पढ़ेंगे, और क्या-क्या inscriptions थे, वो भी और inscription decipher क्यों नहीं हो पा रहे हैं, या फिर क्या possibility है, वो सब को भी हम लोग next video में देखेंगे, thanks, I hope अब लोगों को ये समझ माया हो, अगले वीडियो जल्दी ही आएगी, मिलते हैं अगले